Hello friends, welcome to Naveen health care. आज के इस video me ham aapko बताने जा रहे हैं बच्चों में दस्त के इलाज के बारे में। दस्त क्या होता है, क्या इसका ट्रीटमेंट। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यह वीडियो एकदम लास्ट तक जरूर देखें तथा वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी नहीं देखें ताकि आप इसे अच्छे से समझ सके। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं Diarrhoea क्यों होता है, इसका कारण क्या है। Diarrhoea सामान्य तौर पर बैक्टीरिया या वायरस के कारण होता है। इसका प्रमुख कारण है दूषित खान-पान। जब बच्चे दूषित भोजन करते हैं तो उसके वजह से भी Diarrhoea होता है। इसका दूसरा कारण है रोटा वायरस, जिसके इन्फेक्शन के वजह से भी Diarrhoea होता है। इसके अलावा Diarrhoea लंबे समय तक एंटीबायोटिक को लेने से भी होता है। तो फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे Diarrhoea क्यों होता है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में जान लेते हैं। पहला दवाई है l cin oz syrup. यह एक एंटी डायरियल मेडिसिन है। इसका उपयोग बच्चों में दस्त और पेचिश के इलाज के लिए किया जाता है। अगर हम इसके dose की बात करें तो इसे छः महीने से कम उम्र के बच्चे को दो से ढाई एम एल दिन में दो बार दिया जाता है और छः महीने से ऊपर के बच्चे को ढाई से पाँच एम एल दिन में दो बार पाँच से सात दिनों के लिए दिया जाता है। डॉक्टर्स इसे उम्र के अकॉर्डिंग dose तय करते हैं। नेक्स्ट दवाई है vizylac syrup, जो कि एक प्रोबायोटिक दवाई है। जब एंटीबायोटिक का उपयोग करने से या किसी भी कारण से इंटेस्टाइन का गुड बैक्टीरिया डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से Diarrhoea होता है, तो उस गुड बैक्टीरिया को बढ़ाने के लिए प्रोबायोटिक दिया जाता है, जिससे कि Diarrhoea नॉर्मल हो जाता है। अगर हम इसके dose की बात करें तो इसे छः महीने से कम उम्र के बच्चे को दो से ढाई एम एल दिन में दो बार दिया जाता है और छः महीने से ऊपर के बच्चे को ढाई से पाँच एम एल दिन में दो बार दिया जाता है। बच्चे की उम्र और कंडीशन के अकॉर्डिंग इसका dose कम या ज़्यादा हो सकता है। नेक्स्ट दवाई है ors powder. जब बच्चे को दस्त होता है तब उस कंडीशन में शरीर में पानी का कमी हो जाता है, जिसे डिहाइड्रेशन कहा जाता है। तब उस कंडीशन में डिहाइड्रेशन को रोकने के लिए ors powder दिया जाता है, जिससे कि दस्त से जल्दी ही आराम मिलता है। अगर हम इसके dose की बात करें तो इसे बच्चे जितना लिक्विड पी सके उतना हमें देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे बच्चों में दस्त के ट्रीटमेंट के बारे में। इतना ट्रीटमेंट लेने से Diarrhoea हंड्रेड परसेंट क्योर हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमारे द्वारा दी गई जानकारी का उपयोग किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के लिए नहीं करें। किसी भी प्रकार की समस्या के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें। Thank you watching for this video. जय हिंद, जय भारत।